हेलो, हाय, नमस्कार। मैं हूं आपकी होस्ट और आपकी दोस्त अंकिता भार्गव और आपका स्वागत करती हूं इस खास special awareness direct dial in show में जिसका नाम है Aimil health care, helping in good health for diabetics.
आज भारत में Blood Sugar की प्रॉब्लम जिस रफ्तार से बढ़ रही है, उससे कई गुना ज्यादा रफ्तार से इसकी रोकथाम के लिए प्रयास कर रही है एक जानी मानी company Aimil health care and research centre. Blood sugar के खिलाफ अपने अभियान में एमिल हेल्थ केयर को साथ मिला है प्रसिद्ध सरकारी संस्था सी एस I R की रिसर्च का। Aimil health care and research centre की पूरी टीम डॉक्टर नितिका कोहली के गाइडेंस में लगातार शुगर के पेशेंट्स की हेल्प के लिए तत्पर है। डॉक्टर नितिका कोहली का एक ही उद्देश्य है, Blood Sugar के खिलाफ लोगों को जागरूक करना।
और हमारी इस कोशिश में हमारे साथ जुड़ी हैं डॉक्टर नितिका कोहली, जो आज साक्षात हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। तो चलिए मिलकर उनका स्वागत करते हैं। डॉक्टर नितिका, हमारे स्टूडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया अंकिता।
वेल, दोस्तों, आप जानते ही हैं ये एक ऐसा शो है जहां हम आपकी कंफ्यूजन्स दूर करते हैं। अगर Blood Sugar से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है, आपने कोई भी ऐसी बात कहीं से सुनी है जिस पे आपको शक है, शंका है और आप जानना चाहते हैं उसका सही जवाब, तो ये प्लेटफॉर्म, ये मौका खास आपके लिए है। फोन उठाइए, नंबर घुमाइए और हम आपकी बात कराएंगे डॉक्टर नितिका कोहली से। डॉक्टर नितिका, ढेरों लेटर्स आए हैं और काफ़ी कॉमन क्वेश्चंस हमें मिलते हैं, उसमें से आज एक सवाल उठाना चाहूँगी। काफ़ी पेशेंट्स ने पूछा है कि Blood Sugar जब उनको होता है, जब उनके लेवल्स ऊपर नीचे होते हैं तो उनको काफ़ी प्यास लगती है, फ्रीक्वेंटली पानी पीने का मन करता है, तो क्या Blood Sugar Levels की वजह से प्यास बढ़ती है शरीर में?
बिल्कुल अंकिता, ऐसा ज़रूर देखने में आता है कि अ, Blood Sugar की वजह से पेशेंट्स को अक्सर अ, प्यास ज़्यादा लगने लगती है और उसको कई बार वो इग्नोर भी कर देते हैं, बट इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए।
जी।
और ऐसा इसलिए हो रहा होता है कि अ, जब भी थोड़ी बहुत लेवल्स में अगर शुगर बढ़ती है हमारे शरीर में, तो हमारी जो किडनीज़ हैं उसको खुद से फ्लश आउट करने की कोशिश करती हैं यूरिन के रास्ते। बट अ, जब ऐसा होता है, जब अ, वो शुगर बढ़-, बढ़ी रहती है बॉडी में और यूरिन ज़्यादा मैन्युफैक्चर हो रहा होता है और एक्सक्रीट हो रहा होता है, तो उसमें फिर डिहाइड्रेशन की कंडीशन बॉडी में बनने लगती है, वाटर लॉस काफ़ी ज़्यादा होने लगता है, जिसकी वजह से पेशेंट को बार-बार प्यास लगने लगती है।
जी। हम्म, हम्म। प्यास लगती है।
और यही एक रीज़न है और यही एक कारण है जो बहुत ज़्यादा पेशेंट्स में बहुत कॉमनली देखने को मिलता है शुगर की वजह से।
डॉक्टर, हमारे पास फ़ोन कॉल्स आना शुरू हो चुके हैं, शुरुआत करते हैं and let's take the first phone call.
Ji.
Hello, नमस्कार, एमिल हेल्थ केयर में आपका स्वागत है।
hello, नमस्ते नमस्ते। आ, मेरा नाम सुरेश देशमुख है, मैं नासिक से बात कर रहा हूँ।
जी।
नमस्कार सुरेश जी।
नमस्कार नमस्कार।
हाँ जी, बताइए क्या जानना चाहते हैं?
आ, ये जो आपकी जो दवाई है B G R thirty four,
जी।
ये दवाई अभी नाम सुना था हमने दो दिन पहले लिया है ये दवाई।
हाँ जी, आपकी Blood Sugar कितनी रहती है, आप चेक करते रहते हैं?
दो वो खाना खाने के बाद दो सौ बीस पच्चीस खाना खाने से पहले एक सौ सत्तर ऐसी एक सौ अस्सी।
अच्छा। हुँ, तो काफ़ी ज़्यादा ही है। आप क्या मेडिकेशन लेते हैं? कुछ लेते रहते हैं अभी?
एलोपैथी लेते हैं ना?
जी, तो आपको कोई दिक्कत लगती है अभी शुगर जो बढ़ी हुई है उसकी वजह से?
नहीं वो उससे हमको दिक्कत ऐसी महसूस हो रही है अभी दस साल हो गए मेरे को diabetes है।
अच्छा।
तो इसकी वजह से क्या होता है जो अपने शरीर के अंग रहते हैं समझो लीवर है वो अभी वीक होते चला जा रहा है।
हुँ। जी।
किडनी के ऊपर प्रेशर आता है वो क्रिटिनिन और ब्लड यूरिया बॉर्डर लेवल पे आ गया है।
जी। अच्छा, तो उसके लिए आप कुछ कर रहे हैं, कुछ मेडिकेशन आप उसके लिए भी ले रहे हैं या नहीं?
तो ये अभी वो फ़िलहाल मैं अभी वो होम्योपैथी उसके साथ में ले रहा हूँ और थोड़ा परहेज रख रहा हूँ थोड़ा किडनी के लिए मसाला वगैरह ये चीज़ें थोड़ा।
जी। जी। देखिए, आपको इतना तो समझ आ रहा है कि शुगर की वजह से आपके लिवर पे असर आना शुरू हो चुका है, आपकी किडनी पे असर आना शुरू हो चुका है। तो अब टाइम नहीं है कि आप वेट करें, 10 साल से ही आपको प्रॉब्लम चल रही है।
हो।
अब आपको ये देखना चाहिए कि जो आप दवा ले रहे हैं, क्या वो आपके लिवर को, क्या वो आपकी किडनी को सपोर्ट करती है? आपको ऐसा सोचना चाहिए। अब आप जो हमारी दवा लेनी स्टार्ट कर रहे हैं, अच्छी बात है कि आपने दवा लेनी अभी जैसे आपने बताया 2 दिन पहले आपने ली है, बट आपको साथ ही साथ अपने लाइफ़स्टाइल में भी चेंजेस करने चाहिए।
हो।
जो 10 साल में शायद आपने नहीं किया है, आपको अपने अ, खाने पे ध्यान देना चाहिए, आपको अपने वॉक्स पे ध्यान देना चाहिए और साथ ही साथ आपको दवा लेने का एक टाइम रेगुलर रखना है।
हो हो।
और अगर आप अपनी रिपोर्ट्स मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, अगर ईमेल कर सकते हैं, तो आपको किडनी के लिए भी और आयुर्वेदिक मेडिसिन्स दी जा सकती हैं, जिससे कि आपकी किडनी के जो लेवल्स अभी बॉर्डर पे हैं, वो रेज़ ना हो। सकती
Yes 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 madam yes thank
Thank you so much for calling us, शुक्रिया।
okay.
दोस्तों, अगर आप भी अपने Blood Sugar को मैनेज करना चाहते हैं या फिर जानना चाहते हैं कि किस तरह Blood Sugar Levels कंट्रोल किए जाएं, तो यही मौका है। फ़ोन उठाइए, नंबर मिलाइए और बात कीजिए डॉक्टर नितिका से। डॉक्टर नितिका टेलीकॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अब हमारे साथ जुड़ने वाले हैं आप ही के टीम मेंबर डॉक्टर हिमांशु। आइए उनसे बात करते हैं।
जी।
डॉक्टर हिमांशु, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you for having me.
Doctor Himanshu, हम बात कर रहे हैं कि किस तरह से Blood Sugar के पेशेंट्स को बहुत प्यास लगती है, तो अगर शुगर पेशेंट्स की बात की जाए तो ऐसे क्या ड्रिंक्स हैं जो आप रेकमेंड करेंगे एज अ डॉक्टर जिनको वो पी सकते हैं और अपने Blood Sugar Levels को स्पाइक भी ना करें?
देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि लिक्विड diet लेनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कारण ये है कि किडनी जो भी कुछ हम खाते हैं वो फ़िल्टर करती है और जो टॉक्सिक मटेरियल है किडनी उसको लिक्विड में या पानी में डिज़ोल्व करे ही बॉडी से बाहर निकालती है। इसलिए सबसे पहले तो लिक्विड प्रॉपर क्वांटिटी में लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरे, ऐसे लिक्विड जो शुगर पेशेंट ले सकते हैं ताकि शुगर भी ना बढ़े और लिक्विड की क्वांटिटी भी अंदर जाए। जैसे नारियल पानी एक अच्छा ऑप्शन है, नींबू पानी अच्छा ऑप्शन है, सत्तू लिया जा सकता है, छाछ ली जा सकती है और सूप लिए जा सकते हैं, ताकि बॉडी में लिक्विड diet जाए और किडनी उसको प्रॉपरली लिक्विड में मिक्स करके टॉक्सिक मटेरियल बाहर एक्सक्रीट आउट कर सके।
Thank you so much for joining us. Thank you.
Thank you.
Doctor Nitika, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट जवाब था क्योंकि काफ़ी लोगों ने हमें मेल किया है और काफ़ी डायबिटिक्स का सवाल यही होता है कि दिन भर तो पानी पीना मुश्किल नहीं है, एक और क्या उपाय हो कि कहीं बाहर जाएं तो क्या पी सकें।
जी।
So I am sure doctor Himanshu का ये जवाब काफ़ी मददगार रहेगा।
बिल्कुल।
Well, at this point let's take another call.
Ji.
Hello,
हाँ हेलो।
नमस्कार, एमिल हेल्थ केयर में आपका स्वागत है।
हाँ thank you thank you.
जी, आपका नाम और आपके शहर से बात कर रहे हैं?
हाँ मेरा नाम राजेश है।
जी।
मुंगेर बिहार से बात कर रहा हूँ। हाँ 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 नमस्कार।
नमस्कार राजेश जी। हाँ जी, कैसे हैं आप?
हाँ फाइन।
हाँ जी, बताइए।
ये शुगर के कारण जो है पहले तो मेरा फ्रोजन शोल्डर हो गया था पिछला कंधा में तो वो तो खैर ठीक हो गया है।
हम्म हम्म।
इस बार दांत में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है और जबकि अब नॉर्मल मेरा शुगर रह रहा है।
अच्छा। जी, कब से है आपको शुगर?
तीन साल से है।
एलोपैथिक दवाएं ले रहे हैं?
हाँ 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 एलोपैथिक ले रहे हैं।
जी, और शुगर आपकी कंट्रोल में चल रही है अभी?
हाँ हाँ हाँ।
और उसके बावजूद भी आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है दांतों में?
देखिए दवाई जो है कंटिन्यूअस नहीं है। जब हमको लगता है कंस्टिपेशन जब होता है तो मेरा शुगर बढ़ता है तो फिर हम स्टार्ट कर देते हैं और अदरवाइज़ ऐसे ठीक रहता है।
जब आपको ज़रूरत नहीं लगती है तो आप दवा नहीं लेते हैं?
हाँ हाँ दवा नहीं।
ऐसा आपको किसी ने एडवाइस किया है या आप खुद से करते हैं?
नहीं नहीं हम खुद लेते हैं इसलिए जब दवाई लेते हैं तो थरथराहट आ जाता है तो शुगर लेवल डाउन हो जाता है तो सेवेंटी फोर सेवेंटी टू आ जाता है।
अच्छा। जी।
तो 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 हमको लग जाता है कि हाथ शिवरिंग जब होने लगता है कांपने लगता है तो फिर समझ जाते हैं कि शुगर मेरा डाउन हो रहा है।
हम्म हम्म। जी, देखिए कुछ चीज़ें तो आपको ठीक पता है बट कुछ चीज़ें आप गलत कर रहे हैं बहुत ज़्यादा कि आपको अपने हिसाब से दवा जो है वो अ, लेनी और छोड़नी नहीं चाहिए। यहाँ पे अ, गलत ये नहीं है कि आपको रोज़ दवा खाएं नहीं खा रहे हैं या खा रहे हैं उसकी वजह से शुगर लो हो रही है, गड़- गड़बड़ ये है कि आप क्या दवाएं खा रहे हैं।
जी जी।
देखिए दवा ऐसी होनी चाहिए जिसकी वजह से आपके Blood Sugar जो है एक स्टेबलाइज्ड रहे, ना तो बहुत हाई हो और ना ही बहुत लो हो। तो अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो वो दवा ठीक नहीं है।
जी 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 जी।
ऐसा नहीं है कि आपको तभी लेनी है जब Blood Sugar बढ़ेगी, बुखार की तरह उसका ट्रीटमेंट नहीं करना है।
हाँ हाँ हाँ।
समझ रहे हैं आप? और साथ ही साथ जो आपको अभी दिक्कत आ रही है कि दांतों में भी प्रॉब्लम आ रही है, तो दवाई ऐसी होनी चाहिए जो आपको कॉम्प्लिकेशन से भी बचाए।
जी।
जब हम अपने इलाज की बात करते हैं, जब हम आयुर्वेदिक मेडिसिन की बात करते हैं, तो वो तभी काम करती हैं जब Blood Sugar रेज होती है, और अगर नॉर्मल रहती है तो वो Blood Sugar को गिरने नहीं देती हैं, hypoglycemia पेशेंट को नहीं होने देती हैं।
जी जी। हाँ। हाँ।
और साथ ही साथ वो ऐसे अ, न्यूट्रिशन के साथ आती हैं और साथ ही साथ इतना हेल्प करती हैं आपके बाकी सब ऑर्गन्स को कि आपको जो बाकी कॉम्प्लिकेशंस अगर शुगर की वजह से हो रही हो तो उनसे भी आपको बचाती है।
जी जी।
तो आपने खुद से ये डिसीजन तो बिल्कुल भी नहीं लेना है कि आज टेस्ट करी शुगर बढ़ी हुई आ रही है तो दवा खा लें। ऐसा आप करेंगे तो आप बहुत नुकसान कर रहे हैं अपने लिए, बहुत गड़बड़ हो जाएगी आपके साथ।
जी जी।
तो आपको अपने ब्लड टेस्ट कराने चाहिए। आप मुझे रिपोर्ट्स भेज सकते हैं या फिर आके मिल सकते हैं ताकि हम आपको गाइड कर सकें कि आपको दवा की कितनी डोज़ लेनी है और कैसे आपको अपने diet को मैनेज करना है।
जी जी।
Thank you so much for calling us, शुक्रिया।
Thank you, thank you.
दोस्तों, आप भी डॉक्टर नितिका से बात कर सकते हैं, उनके साथ अपनी रिपोर्ट शेयर कर सकते हैं। कोई कंफ्यूजन है, कोई डिटेल्स जानना चाहते हैं तो यही मौका है। फ़ोन उठाइए, नंबर मिलाइए और बात कीजिए डॉक्टर नितिका से। वेल डॉक्टर, हमारे पास एक और कॉलर हैं जो आपसे बात करने के लिए उत्सुक हैं। Let's take another call.
Ji.
Hello,
hello.
नमस्कार, एमिल हेल्थ केयर में आपका स्वागत है।
हाँ नमस्कार मैडम।
जी, आपका नाम और आपके शहर से बात कर रहे हैं?
मैडम मैं अमृतसर से कंवलजीत सिंह बात कर रहा हूँ।
नमस्कार कंवलजीत जी।
नमस्कार मैम। मैडम ये ना अ, मेरी वाइफ को एक साल पहले ये डिटेक्ट हुई है diabetes.
अच्छा।
जो भी एलोपैथिक मेडिसिन डॉक्टर ने शुरू की, एक के बाद दूसरी चेंज की, दूसरी के बाद तीसरी चेंज की, और वो उसका कोई भी रिजल्ट नहीं आया।
जी। जी।
वो एच बी वन सी भी नाइन साढ़े नाइन के करीब रही। उसको मैं जो हमने डॉक्टर से बात की कि इसका कारण क्या है, उसके सभी टेस्ट एल एफ टी ठीक है, के एफ सी ठीक है, उसका वो उसके ट्रिग्लिसराइड सब कुछ ठीक है।
जी।
तो मैंने उनको बोला कि इनको शुगर की प्रॉब्लम है या इनको कोई इनके कोई लिवर में प्रॉब्लम है या इनके पैंक्रियाज में क्या सिस्टम क्या है इसका, मेरे को पता लगा शुगर होती क्या है।
जी।
तो अभी उन्होंने कहा कि उनका जो पैंक्रियाज है वो इंसुलिन डिस्चार्ज नहीं करता बाहर।
हम्म, हम्म। अच्छा।
तो अभी इनको इंसुलिन लगाना पड़ेगा तभी कंट्रोल होगी।
देखिए, शुगर अगर इतनी बड़ी हुई है तो कहीं ना कहीं ऑर्गन डैमेज स्टार्ट कर सकती है। तो सबसे पहले तो आपको इसी चीज़ को एड्रेस करना है कि Blood Sugar जो है वो कंट्रोल हो।
राइट। हाँ जी।
तो उसके लिए कुछ ध्यान रखती हैं वो अपने खाने पीने में? आप कह रहे हैं कि कंट्रोल्ड है सब कुछ।
बिल्कुल मैडम, बिल्कुल। एक्चुअली हम सभी चीज़ों को समझते हैं, हमको प्रोटीन कितना लेना है, हमको कार्बोहाइड्रेट कितना लेना है, हमको फैट कितनी लेनी, कौन सी खानी है, ये सारा कुछ पूरी फैमिली में है।
जी। जी, ये बहुत अच्छी बात है।
<laughs> जी।
तो देखिए अ, हमेशा एक इलाज को या डॉक्टर को ऐसे पेशेंट्स की तलाश रहती है जो कि सब कुछ कहना अनुसार फॉलो करने के लिए तैयार हो।
जी।
बट आप ऑल, अभी ऑलरेडी सब कुछ कर रहे हैं, सिर्फ आपको ज़रूरत है दवाई स्टार्ट करने की, एक ऐसी दवाई जो कि Blood Sugar को भी कंट्रोल करती है और साथ ही साथ अगर कोई कॉम्प्लिकेशंस आने के चांसेस हैं उनको भी प्रिवेंट करती है।
जी। जी। मैडम ये जो आपकी एम एल की है ना, मैंने ये जो ऑनलाइन बॉटल ले ली भी है और शुरू की हुई है साथ में, पर दूसरी मेडिसिन हम कम नहीं कर रहे हैं, वो खा रहे हैं साथ में।
जी। अच्छा, तो आपको अभी कम
तो अभी अभी दस दिन हुए हैं, आठ दस दिन हुए हैं, हम उनको शुरू कर रहे हैं। मेरे को पाँच दस परसेंट का फर्क लग रहा है, वेरिएशन आ रही है।
जी। उनको खुद में कोई फ़र्क लगना शुरू हुआ है?
थोड़े एनर्जी एनर्जेटिक हैं थोड़े से आगे से हुए।
जी, तो देखिए अभी धीरे-धीरे दवाई का असर जैसे-जैसे आएगा तो उनकी शुगर मॉनिटरिंग आप करते रहिएगा, साथ ही साथ उनकी जो एलोपैथिक मेडिसिन चल रही हैं वो उस- उसको हम धीरे-धीरे घटाएंगे।
हम्म, जी जी।
और सबसे पहले पेशेंट को एक्चुअली यही फील होता है कि वो अच्छा फील करने लगते हैं, एनर्जेटिक फील करने लगते हैं, जो आपकी वाइफ के साथ हो रहा है।
राइट। हाँ हाँ बस।
तो आई थिंक सब कुछ ठीक चल रहा है, सिर्फ आपको अब परेशान नहीं होना, स्ट्रेस छोड़ देना है, क्योंकि अब आपको कुछ भी डाउट होता है, कुछ भी परेशानी लगती है तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं।
जी जी। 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 राइट मैम।
ठीक है, thank you, thanks for calling.
ठीक, thank you thank you
Thank you so much for calling us.
thank you.
Doctor Nitika, awareness is the key. तो अवेयरनेस है, सही राह मिल गई है, तो आई एम श्योर हेल्थ वापस आ जाएगी।
बिल्कुल।
वेल एज ऑलवेज आपसे बात करके टाइम कैसे बीत जाता है पता नहीं चलता। वंस अगेन हमारे व्यूअर्स की तरफ से स्टूडियो में आने के लिए, हमसे ढेर सारी बातें करने के लिए thank you so much.
Thank you Ankita.
Well दोस्तों, मैं जानती हूँ कि अब भी आप में से ढेर सारे व्यूअर्स हैं जो डॉक्टर नितिका से बात करना चाहते हैं, पर डोंट वरी, समय की कमी है, सिर्फ ये एपिसोड यहाँ ख़त्म होता है, पर डॉक्टर नितिका और उनकी पूरी की पूरी टीम आपके लिए हमेशा तत्पर है। आप हमें अब भी कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा पता है
Emil health care and research centre, 2699 main Patel road, west Patel Nagar, opposite metro pillar number 208, new Delhi 110008। हमारे फोन नंबर्स हैं zero seven eight six three double zero three four three four, zero seven eight six one nine zero three four three four और zero seven eight six two nine zero three four three four. हमारी ईमेल आईडी है diabetes at Emil health care dot com. हमारी वेबसाइट है W W W dot Emil health care dot com.
चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं अंकिता भार्गव अब लेती हूँ आपसे इजाज़त। पर जाने से पहले ये वादा रहा कि अगले एपिसोड में ढेर सारी न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, क्योंकि हमें आपकी फिक्र है।
For more videos, subscribe to our channel Care World.